सिधार्थ क्यारा बनने जा रहे हैं पती-पत्नी इसी साल दिसंबर में होगी खूबसूरत कपल की शादी दिली नहीं बलकि शहर में साथ फेरे लेने जा रहे हैं कपल सिद्धार्थ मलोत्रा और क्यारा आडवानी भी अपने प्यार को शादी का नाम देने के लिए तयार है इसी साल दोनों शादी के बंधन में बंधने को उतावले हो रहे हैं खबर है कि जद्धार्ट मलोतरा और क्यारार दिसंबर के महिने में साथ फेरे लेने जा रहे हैं। पहले खबर आई थी कि दोनों की शादी दिल्ली में होगी लेकिन अब उनका वेडिंग वेन्यू चंडिगड हो गया है। जी हां रिपोर्ट की माने तो अब ये शादी चंडिगड में होने जा रही है। कहा जा रहा है कि कपल इसी सिटी में वेडिंग वेन्यू तलाश कर रहे हैं। सामने आ रही रिपोर्ट्स की माने तो उनकी तलाश खत्म हो गई है कहा जा रहा है कि उन्होंने चंडीगड के लगजरियो बिरॉय सुखविसाल स्पा एंड रिजॉर्ट से संपर्क किया है आपको बता दें कि राजकुमार राओ और पत्रलेखा की शादी भी यहीं हुई थी खबर तो ये भी है कि कपल ने शादी के लिए गवा भी चुना था लेकिन सिधार्थ पंजाबी फैमली से हैं इसलिए उन्होंने गवा जाने का विचार छोड़ दिया हाना कि अब तक शादी की क्या तारीख है उस बात का खुलासा नहीं हुआ है बता दें कि बीते दिनों सिधार्थ और कियारा की शादी पर एक और रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें तावा किया गया था कि सिधार्त और कियारा अगले साज शादी के बंधन में बंधेंगे इस रिपोर्ट में कहा गया था कि सिधार्त और कियारा 2023 के अप्रल महिने में शादी के बंधन में बंधेंगे लेकिन इसके बाद दोनों की शादी दिसंबर में होने का दावा करने वाली रिपोर्ट सामने आई थी जिसे सुन उनके फैंस खुशी से जूम उठे थे पिछले दिनों ये भी खबर आई थी कि सिधार्त मलोतरा और क्यारा शादी से पहले लिविन में रहेंगे लेकिन अब लगता है दोनों पहले साथ फेरे लेंगे और फिर साथ में रहेंगे रिपोर्ट्स की माने तो दोनों के घरवालों ने शादी की तैयारिया भी शुरू करती है शादी से पहले दोनों ही अपने अपने दोस्तों के लिए एक धमाकेदार कॉक्टेर पार्टी भी और्गनाईज करेंगे इसके लावा संगीत, महंदी और हल्दी के रस्म भी धूमधाम से होगी वहीं शादी में सिधार्ट मलोतरा, कियारा के करीबी दोस्त और रिष्टेदार भी शामिल होंगे हना कि शादी को लेकर दोनों में से किसी ने भी अभी तक कोई स्टेट्मेंट नहीं जारी किया है फिर भी फैंस दोनों को दुला-दुलन के रूप में देखने का इंतजार कर रहे हैं बता दें साल 2019 में सिधार्ट और कियारा, शेरशाह के दोरान एक दूसरे के दोस्त बने और फिर इनकी दोस्ती जल्दी प्यार में बदल गई कियारा और सिधार्ट ने लगभग 3 साल तक एक दूसरे को डेट करने के बाद शादी करने का फैसला लिया है हाला कि कुछ समय पहले सिधार्ट और कियारा के ब्रेकप की खबरे भी सामने आई थी लेकिन अब दोनों साथ हैं और बीते दिनों बॉलिवूट सेलप्स के घर पर दिवाली पार्टी में भी दोनों साथ ही दिखे थे यही नहीं करन जोहर के शो में भी दोनों ने अपने रिष्टे को लेकर इशारा दिया था और करण ने दोनों की शादी में नाचने का ऐलान किया था खबर है कि शादी के बाद करण जोहर इन दोनों के वेडिंग रिसप्षन की जिम्मेदारी समालेंगे मुंबई में कपल का ग्रैंड वेडिंग रिसप्षन होगा और बॉलिवट के तमाम हस्तियां से धार्थ और क्यारा को बदाई देने पहुंचेंगी